दोस्तों very good morning to all of you. आज के इस शानदार वीडियो में आप सभी का तहे दिल से मैं सौरभ गुप्ता स्वागत करता हूं। दोस्तों आज का जो हमारा पहला प्रश्न है, बहुत ध्यान से समझना, ये बना है रैंक और इंडेक्स को लेकर। अब क्वेश्चन क्या बना है कि इंडियन पुलिस फाउंडेशन द्वारा जारी, फिर से समझना, भारतीय पुलिस फाउंडेशन के द्वारा रिलीज करी गई एक इंडेक्स है जिसका नाम है I P F I P F smart policing index 2021 में किस राज्य ने किस राज्य ने पहला स्थान हासिल किया है, यानी कि शीर्ष स्थान हासिल किया है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों कि आंध्र प्रदेश को पहला स्थान मिला है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। पूरे क्वेश्चन को फिर से समझना, अभी समझा समझे नहीं होंगे। एक इंडेक्स है जिसका नाम है I P F smart policing index, यानी कि पुलिस की जो व्यवस्था है कितनी, कौन से राज्य में स्मार्ट है, इसको लेकर एक इंडेक्स रिलीज किया गया है और उस इंडेक्स में आंध्र प्रदेश को पहला स्थान प्राप्त किया हुआ है। इस इंडेक्स को रिलीज किसने किया है, तो इसको आईपीएफ यानी कि इंडियन पुलिस फाउंडेशन के द्वारा रिलीज किया गया है। आंध्र प्रदेश के बाद में इस इंडेक्स में तेलंगाना का स्थान आता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Telangana Andhra Pradesh score high on smart policing index perception index. ठीक है, बिहार और यूपी जो है इसमें लोवेस्ट आई है। अब इसमें आप लोग देखेंगे कि हम जैसा कि मैंने आपको बताया आंध्र प्रदेश पहले स्थान पर है, तेलंगाना पुलिस जो है ये इसमें दूसरे स्थान पर है, असम पुलिस इसमें तीसरे स्थान पर है और बिहार पुलिस इसमें अंतिम पायदान पर है। ठीक है, अब चूंकि दोस्तों यहाँ पर हमने तेलंगाना की बात करी है, आंध्र प्रदेश की बात करी है, तो एक पुलिस एकेडमी है जिसका नाम है सरदार वल्लभ भाई पटेल राष्ट्रीय पुलिस एकेडमी। ये कहाँ पर स्थित है, तो ये हैदराबाद में स्थित है। ये उसी से रिलेटेड क्वेश्चन है। ठीक है, हम रिलेटेड क्वेश्चन भी इस तरीके से ढूंढ कर लाते हैं कि आपका स्टैटिक जीके बहुत ज़बरदस्त हो जाए। ठीक है, और एग्जाम में भी इंपॉर्टेंट हो। हैदराबाद के प्रमुख स्मारक कौन कौन से हैं जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं। एसएससी सीजीएल 2017 में क्वेश्चन पूछा गया था गोलकंडा गोलकुंडा का किला कहाँ है, तो आंसर हो जाएगा हैदराबाद में। रेलवे NTPC में पूछा गया था चार मीनार कहाँ है, हैदराबाद में। यूपी ट्रिपल एस सी के पीटी एग्जाम में पूछा गया था कि फलकनुमा महल कहाँ पर स्थित है, तो आंसर हो जाएगा फलकनुमा महल जो है ये हैदराबाद में स्थित है। आरआरबी में एक प्रश्न पूछा गया था बिरला मंदिर कहाँ पर है, तो ये हैदराबाद में स्थित है। ये सारी चीज़ें आपको याद होनी चाहिए।
पूरे विश्वास के साथ में पढ़िए। मैं आपको एक बार फिर से बोलूँगा, पूरे विश्वास के साथ में, पूरे कॉन्फिडेंस पर आप भरोसे के साथ में तैयारी करें मेरे साथ में, आपको बिल्कुल भी डाउट की ज़रूरत नहीं है, आपके सारे क्वेश्चन हमारे वीडियो से ही मिल जाएंगे। इसके बाद में दोस्तों क्वेश्चन बना है कि वर्ल्ड फिशरीज डे, विश्व मत्स्य दिवस कब मनाया जाता है? तो एवरी ईयर 21 नवंबर को, ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ नवंबर को एवरी ईयर 21 नवंबर को हर साल विश्व मत्स्य डे मनाया जाता है, वर्ल्ड फिशरीज डे मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। एवरी यहाँ पर आप देख सकते हैं नवंबर 21 जो है ये मनाया जाता है, वर्ल्ड फिशरीज डे के रूप में मनाया जाता है। इस वर्ष ये जो मत्स्य दिवस बना है ये विश्व का पांचवा मत्स्य दिवस है। तो इस बार ये जो मत्स्य दिवस बना है ये पांचवा मत्स्य दिवस है जिसको हाल ही में मनाया गया है। अब ये जो फिश से संबंधित स्टडी होती है, फिश से संबंधित जो स्टडी होती है तो इसको बोला जाता है इचिथियोलॉजी। और इसको ऑप्शन देकर कर देना, विश्वास मानिए इतने ज़्यादा एग्जाम्स में ये पूछा जाता है और बहुत कम बच्चे इसको आंसर सही कर पाते हैं। तो फिश की स्टडी को यानी कि study of fishes is called ichthyology, ichthyology यहाँ पर आप देख सकते हैं इचिथियोलॉजी। इसके बाद में आता है आपका विश्व मगरमच्छ दिवस कब मनाया जाता है? 17 जून को। विश्व कछुआ दिवस कब मनाया जाता है? 23 मई को मनाया जाता है। विश्व जलीय पशु दिवस कब मनाया जाता है? 3 अप्रैल को। विश्व पशु दिवस कब मनाया जाता है? 4 अक्टूबर को मनाया जाता है। तो ये सारे पॉइंट्स जब आप कम, कंप्लीट करेंगे तो आप खुद से देखिए कि रिलेटेड पॉइंट्स इतने ज़्यादा करवा दे रहा हूँ कि गलत होने के चांसेस ही नहीं है। आपका current affairs बहुत ही शानदार हो जाएगा। हर बार के तरीके दोस्तों यहाँ पर इस बार भी स्वच्छ सर्वेक्षण पुरस्कार घोषित कर दिए गए हैं। क्वेश्चन बनेगा, निम्नलिखित में से किसने दिल्ली में एक, दिल्ली में आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय के द्वारा आयोजित करे गए स्वच्छ अमृत महोत्सव में स्वच्छ सर्वेक्षण पुरस्कार प्रदान किए हैं? तो वर्ष 2021 के लिए जो स्वच्छ सर्वेक्षण पुरस्कार हैं ये भारत के प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद ने प्रदान किए हैं। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा कि श्री रामनाथ कोविंद जी के द्वारा वर्ष 2021 के स्वच्छ सर्वेक्षण अवार्ड 2021 प्रदान किए गए हैं। अब इसमें आप लोग देखेंगे, ये आप देख सकते हैं कि भारत के प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद जी के द्वारा स्वच्छ सर्वेक्षण पुरस्कार 2021 प्रदान किए गए हैं। अब इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस बनेंगे, जैसे कि पहला ही प्रश्न बन जाएगा कि वर्ष 2021 का जो स्वच्छ सर्वेक्षण पुरस्कार है ये कौन सा संस्करण था? आंसर हो जाएगा इस बार ये जो पुरस्कार प्रदान किए गए हैं ये इसका छठवां संस्करण था। कौन सा? छठवां। ये छठवां संस्करण था जिसको हाल ही में प्रदान किया गया है।
इसके अलावा क्वेश्चन बनेगा, निम्नलिखित में से कौन सा शहर भारत का सबसे स्वच्छ शहर है? आंसर हो जाएगा भारत का सबसे स्वच्छ शहर बना है इंदौर। इंदौर जो है, इंदौर जो है ये भारत का सबसे स्वच्छ शहर में से एक बना है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप देख सकते हैं साफ साफ आपको लिखा हुआ दिख रहा होगा। एक बार मैं इसको थोड़ा सा इसको ज़रा जूम कर देता हूँ। यहाँ पर आपको लिखा हुआ दिख रहा है कि Indore again cleanest city, cleanest city बना है इंदौर। और दूसरे स्थान पर देखो, पहले स्थान पर है इंदौर, दूसरे पर है गुजरात का सूरत और तीसरा है आपका विजयवाड़ा। ठीक है, अब इसमें देखो यूपी का कोई शहर है, कोई भी शहर इस, इसमें शामिल नहीं है। एक ये देखो नोएडा शामिल है इसमें, उज्जैन मध्य प्रदेश का है, ये शहर शामिल है। लेकिन इसमें आ, पूछा क्या जाता है पहले स्थान पर कौन सा है, तो इंदौर पहले स्थान पर है। इंदौर लगातार पांचवें वर्ष इस बार भी सबसे ज़्यादा स्वच्छ शहर बना है, तो लगातार पांचवें बार ये बना है। दूसरे स्थान पर गुजरात का सूरत और तीसरे स्थान पर आंध्र प्रदेश का विजयवाड़ा। ठीक है, ये पॉइंट आपको याद रखना है। अब इसमें एक लिस्ट दे रखी है जो कि और भी बहुत सारे अवार्ड्स हैं जो कि दिए गए हैं। पहले कि सबसे स्वच्छ शहर कौन सा, एक लाख से कम आबादी वाले शहरों की कैटेगरी में देखें तो महाराष्ट्र का वीटा शहर हो जाएगा। सबसे स्वच्छ गंगा शहर कौन सा है, तो वाराणसी सबसे स्वच्छ गंगा शहर है। सबसे स्वच्छ राज्य कौन सा है बड़े राज्यों में, तो आंसर हो जाएगा छत्तीसगढ़। सबसे स्वच्छ राज्य कौन है छोटे राज्यों में, तो आंसर हो जाएगा झारखंड छोटे राज्यों में सबसे स्वच्छ है। सबसे स्वच्छ जिला कौन सा है, तो सूरत जो है सबसे स्वच्छ जिला माना गया है इस अवार्ड फंक्शन में। दोस्तों अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद आ रहा है तो इस वीडियो को लाइक करने में बिल्कुल भी देर मत करना, तुरंत इस वीडियो को लाइक करें। अगला शानदार क्वेश्चन बनता है कि अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद ने, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद यानी कि आईसीसी ने निम्नलिखित में से किसे आईसीसी का स्थायी सीईओ अपॉइंट कर दिया है? तो ये जो नया सीईओ बनाया है, स्थायी सीईओ आईसीसी का, वो बनाया गया है, वो बनाया गया है ऑप्शन नंबर डी यानी कि जियोफ एलार्डिस को। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा जियोफ एलार्डिस को इस बार हाल ही में आईसीसी का नया सीईओ बनाया गया है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब इसमें आप देख सकते हैं लिखा है कि आईसीसी ने अपॉइंट कर दिया है जियोफ एलार्डिस को एज अ परमानेंट सीईओ, तो इसके लिए अपॉइंट कर दिया गया है। अब एक चीज़ और एग्जाम में पूछी जाती है कि आईसीसी के जो नए सीईओ बने हैं जियोफ एलार्डिस, ये कौन से देश से बिलोंग करते हैं? तो आंसर हो जाएगा ये ऑस्ट्रेलिया देश के निवासी हैं। कहाँ के? ऑस्ट्रेलिया देश के निवासी हैं।
अब एक और प्रश्न पूछा जा सकता है कि बताओ ये किसका स्थान लेंगे, तो ये मनु साहनी, मनु साहनी का स्थान लेंगे, जो कि एक भारतीय थे। उन्होंने जुलाई 2021 में ऑफिशियल तौर पर, आधिकारिक तौर पर रेजिग्नेशन दे दिया, इस्तीफा दे दिया। तो ये आपको याद रखना है। इसके अलावा दोस्तों आईसीसी का जो हेडक्वार्टर है ये दुबई संयुक्त अरब अमीरात में स्थित है। आईसीसी की स्थापना 15 जून 1909 में करी गई थी। ग्रेग बार्कले इस समय इसके अध्यक्ष हैं और इमरान ख्वाजा आईसीसी के उपाध्यक्ष हैं, जो कि आपको याद रखना है। इसके बाद में अगला शानदार क्वेश्चन बनता है कि निम्नलिखित में से किसने वर्ष 2021 का Formula One Qatar Grand Prix, Formula One Qatar Grand Prix जीता है? तो आंसर इसका हो जाएगा Lewis Hamilton. Option number D इसका राइट आंसर हो जाएगा कि लुइस हैमिल्टन ने, लेविस हैमिल्टन ने वर्ष 2021 के लिए Formula One Qatar Grand Prix को जीता है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप लोग देख सकते हैं लेविस हैमिल्टन जो है उसने जीत लिया है, विन कर लिया है वर्ष 2021 का कतर ग्रैंड प्रिक्स। तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। साथ ही साथ में यहाँ पर एक लिस्ट मैंने दे रखी है जिसमें कि कौन सा फार्मूला वन रेसर कौन से देश से है। मैं आपको ये दूसरी बार दिखा रहा हूँ, इससे पहले भी मैं लास्ट वीक आपको ये क्वेश्चन करवा चुका था, तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए सो that इसको आप लोग याद रख पाएँ, एग्जाम में आजकल पूछा जाता है। डिफेंस करंट अफेयर्स से अगला शानदार क्वेश्चन बनेगा कि नवंबर 2021 में किस स्टील्थ गाइडेड मिसाइल विध्वंसक को भारतीय नौसेना में शामिल किया गया है? तो आंसर हो जाएगा इसका I N S, I N S Visakhapatnam. Option number D इसका राइट आंसर हो जाएगा। I N S Visakhapatnam को नवंबर 2021 में इस गाइडेड मिसाइल विध्वंसक को भारतीय सेना में इंक्लूड कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप लोग देख सकते हैं लिखा है इंडियन नेवी ने रिसीव कर लिया है I N S Visakhapatnam first P fifteen B guided missile destroyer. तो एक ये प्रोजेक्ट था भारतीय सेना का P fifteen B guided missile destroyer, जिसका ये पहला, पहला ये मतलब विध्वंसक है जिसको हाल ही में शामिल किया गया है। ठीक है, अब इसका निर्माण किसने किया? तो इसको, इसका निर्माण किया है मझगांव डॉक शिपयार्ड लिमिटेड के द्वारा, शिप बिल्डर्स के द्वारा इसको बनाया गया है। अब इसमें आप लोग देखेंगे Mazagon dock ship builders limited के बारे में, जिसका मुख्यालय है मुंबई में। इसकी स्थापना 1934 में करी गई थी और इसके अध्यक्ष और सीएमडी का नाम है नारायण प्रसाद, जो कि आपको याद रखना है। साथ ही साथ में आपको रिलेटेड स्टैटिक जीके में कुछ फैक्ट हैं आपको याद रखने वाले हैं, जैसे कि जो बंदरगाह, जहाज रानी और जलमार्ग मंत्री कौन है, तो वो है सर्बानंद सोनोवाल। ठीक है, याद रखना है। वर्तमान में नौसेना स्टाफ के प्रमुख कौन है? एडमिरल करमबीर सिंह। इसके अलावा यहाँ पर हाल ही में डिफेंस करंट अफेयर से बहुत सारे पॉइंट्स बने हैं जो कि आपको रिवीजन करने हैं, जैसे कि सातवें भारतीय वायुसेना फ्रिगेट को रूस के यंत्र शिपयार्ड में लॉन्च किया गया है। ठीक है, तो याद रखना रूस का यंत्र शिपयार्ड है जिसमें कि सातवें भारतीय नौसेना के फ्रिगेट को रूस के यंत्र शिपयार्ड में शामिल किया गया है। भारतीय और इंडोनेशियाई नौसेनाओं ने समुद्र शक्ति नाम से तीसरे संस्करण में भाग लिया है, तो ये भी आपको याद रखना है। इसके अलावा आगे चलते हैं, अभी भारतीय वायुसेना ने, भारतीय सेना ने एक्सिस बैंक ने दिल्ली, एक्सिस बैंक ने नई दिल्ली में पावर सैल्यूट नाम से एक योजना के तहत पावर सैल्यूट, तो एक क्वेश्चन बन सकता है कि बताओ पावर सैल्यूट नाम से योजना किस बैंक से संबंधित है, तो एक्सिस बैंक से संबंधित है। तो एक्सिस बैंक ने दिल्ली में पावर सैल्यूट के तहत रक्षा वेतन पैकेज की पेशकश करने के लिए भारतीय सेना के साथ में कोलैबोरेशन किया है। तो पावर सैल्यूट नाम से क्वेश्चन पूछेगा, भारतीय नौसेना के साथ में किस बैंक ने पावर सोल्यूशन नाम से एक डिफेंस समझौता किया है, तो एक्सिस बैंक इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस तरीके से आप इसको याद रख सकते हैं। इसी प्रकार से आगे बढ़ते हैं अगले शानदार क्वेश्चन की तरफ। अगला शानदार क्वेश्चन बनता है कि निम्नलिखित में से किसके, किसने अपने फिक्शन उपन्यास जिसका नाम है हेल ऑफ ए बुक के लिए, hell of a book, hell of a book, तो हाल ही में किसने हेल ऑफ ए बुक के लिए वर्ष 2021 का नेशनल बुक अवार्ड, राष्ट्रीय पुस्तक पुरस्कार जीत लिया है? तो आंसर हो जाएगा जैसन मोट। जैसन मोट इसका राइट आंसर हो जाएगा। जैसन मोट ने, जैसन मोट ने वर्ष 2021 का हेल ऑफ ए बुक के लिए नेशनल बुक अवार्ड जीता है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो इसमें आप देख सकते हैं जैसन मोट जो है, जैसन मोट उन्होंने जीत लिया है नेशनल बुक अवार्ड, ठीक है, वर्ष 2021 के लिए। साथ ही साथ में इस बार जो नेशनल बुक अवार्ड है, ये राष्ट्रीय पुस्तक अवार्ड जो है, ये कौन सा संस्करण है? आंसर हो जाएगा इस बार ये जो संस्करण है ये बहत्तरवां संस्करण है, 72, ये बहत्तरवां संस्करण है जो कि आपको याद रखना है। अगर हम लोग देखें नॉन फ्रिक्शन कैटेगरी, गैर फ्रिक्शन कैटेगरी में ये किसको दिया गया है? तो टिया माइल्स को। गैर फ्रिक्शन कैटेगरी में टिया माइल्स ने उनके उपन्यास जिसका नाम है all that she carried the journey of Ashley Sack, इसके लिए राष्ट्रीय पुरस्कार उन्होंने जीता है।
इसके बाद में प्रश्न बनेगा, निम्नलिखित में से किसे वर्ष 2021 के लिए Tata literature live life time achievement पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो आंसर हो जाएगा हाल ही में अनीता देसाई को। अनीता देसाई को ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा कि अनीता देसाई को वर्ष 2021 का Tata literature live life time achievement पुरस्कार दिया गया है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप देख सकते हैं लिखा है कि Tata life time live literacy award for 2021 ये अनीता देसाई को दिया गया है। इसका नाम भी यहाँ पर आप देख सकते हैं। इस बार टाटा लिटरेचर लाइव का बारहवां संस्करण आयोजित किया गया है। मुंबई में 18 तारीख से 21 नवंबर तक इसको आयोजित किया गया था। अब इसी में क्वेश्चन बनेगा, निम्नलिखित में से किसे 2021 के लिए Tata literature live poet literature award यानी कि कवि पुरस्कार जो है वो किसको दिया गया? तो कवि पुरस्कार कैटेगरी में यह पुरस्कार प्रदान किया गया है आदिल जूसावाला को। Option number D Adil Jussawalla को यह पुरस्कार प्रदान किया गया है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों आज का क्वेश्चन जिसका आंसर आपको देना है स्क्रीन पर आपको दिख रहा है। हमारे मंथली current affairs खरीदने के लिए लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहां से जाकर आप ले सकते हैं।